श्रावन के पहले दिन आज 12 जोतिर लिंगों में से एक उज्जैन के महा कालेश्वर मंदर में भक्तों का सलाब उम्डा ग्रहन के बाद आज एक घंड़ा देरी से बाबा की भसमार्ती शुरू हुई ग्रहन मुक्ष के बाद मंदर शुद्धी की गई और भग्वान महा कालेश्वर का दूधः से अभिशेक किया गया जिसके बाद विदी विदान से पंडे पुजारियों ने महा काल की भसमार्ती की मानने ता है कि सावन मा भगवान शिफ का अतिप्रिय माह माना जाता है इस माह में भगवान शिफ का पूजन अभी शेक करने से मन्चाही मुराद पूरी होती है बाबा महाकाल मृत्यू लोग के राजा है और उन पर ग्रहंड का कोई असर नहीं होता लेकिन संसकारिक रीतियों के अनुरूप मंदिर की शुद्धी की गई मंदिर के पट आज करीब साड़े चार बजे खोले गए और भगवान का पंडे पुजारियों ने दूद दही पंचमरित द्रिव्व पधार्त फलो के रस से महाकाल का अभिशेक किया महा निर्वानिया खाड़े के प्रतिनी दिद्वारा विदी विदान महाकालेश्वर की भस्म आर्ति के गई जिसके बाद महाकालेश्वर का आकरशक श्विंगार किया गया क्योंकि यह लोकिक विवस्ता है गए लोकिक माननेता देने के लिए उस पर्मपरा का निर्वा करते हुए भगवान की बस्म आर्ति इस दोरां श्विद्धालू भोले की बहक्ति में लीन हो गई और महाकाल के जएकारों से मंदिर परी सर्ग गुंज उठा माहकाल की पंडि पुजारियों ने ढोल नगाडों के साथ श्रिंगार आरती की और फिश्रधालों के दर्शन करने का सिलसिला शुरू हो गया श्रधालों की सुविधा के लिए मंदिर प्रशासन ने विशेस प्रबंद किये है अलग ही लग और सावन का पहला दिन था राज वह बहुत अच्छा ही लगा आइंसी 24 निउस के लिए उजेन से विजेंद्र यादव की रिपोर्ट